नमस्कार, आज हम श्रीमद्भगवद्‌गीता के सातवें अध्याय के बारे में जानेंगे। इस अध्याय में श्री कृष्ण ने अर्जुन को अपने बारे में बताया है, साथ ही बताया है कि ऐसे चार प्रकार के कौन से भाग्यहीन व्यक्ति हैं जो भगवान की शरण में कभी नहीं आते, और ऐसे कौन से चार प्रकार के भाग्यशाली व्यक्ति हैं जो श्री कृष्ण के प्रति आसक्त होते हैं। इस अध्याय में विशेष रूप से बताया है कि कोई किस प्रकार पूरी तरह कृष्ण भावना भावित हो सकता है। तो चलते हैं श्रीमद्भगवद्‌गीता के सातवें अध्याय की तरफ। श्री भगवान उवाच मय्यासक्त मनः पार्थ योगं युञ्जनं दाश्रयः असंशयं समग्रं मां यथा ज्ञास्यसि तच्छृणु। श्री कृष्ण ने कहा, हे पृथा पुत्र, अब ये सुनो कि तुम योग का अभ्यास करते हुए अपने चित्त को मुझ में लगाकर और मुझे ही अपना आश्रय मानकर पूरी तरह बिना संदेह तुम मुझे कैसे जान सकते हो। दोस्तों, श्री कृष्ण अर्जुन को वो सब कुछ बताना चाहते हैं जिससे अर्जुन श्री कृष्ण पर कभी संदेह ना कर सके, ताकि उनका भक्त अपने जीवन में सफल हो सके। ज्ञानं तेऽहं सविज्ञानम् इदं वक्ष्याम्यशेषतः यज्ञात्वा नेह भूयोऽन्यच् ज्ञातव्यं वशिष्यते। श्री कृष्ण कहते हैं, अब मैं तुमसे पूर्ण रूप से व्यवहारिक तथा दिव्य ज्ञान कहूँगा। इसे जान लेने पर तुम्हें जानने के लिए और कुछ भी शेष नहीं रहेगा। दोस्तों, श्री कृष्ण अर्जुन को अपने बारे में बताएंगे और भगवान के बारे में जानने के बाद और कुछ जानने को बचता ही कहाँ है। मनुष्याणां सहस्रेषु कश्चित् यतति सिद्धये यत्तामपि सिद्धानां कश्चिन्मां वेत्ति तत्त्वतः। श्री कृष्ण कहते हैं, हजारों मनुष्यों में से कोई एक ही इस योग की सिद्धि के लिए प्रयास करता है और जो लोग प्रयास करते हैं और सिद्धि पा भी लेते हैं उनमें से भी बड़ी मुश्किल से कोई एक ही, कोई विरला ही मुझे सच्चे रूप से जान पाता है। मतलब दोस्तों, हजारों मनुष्यों में कोई विरला ही ये जानने में रुचि रखता है कि आत्मा क्या है, शरीर क्या है और परम सत्य क्या है। दोस्तों, श्री कृष्ण क्या है, परम सत्य क्या है, यही वो अर्जुन को बता रहे हैं। भूमिरापो नलो वायुः खं मनो बुद्धिरेव च अहंकार इति यं मे भिन्ना प्रकृतिरष्टधा अपरेयम् इत्स्त्वन्याम प्रकृतिं विद्धि मे परां जीवभूतां महाबाहो ययेदं धार्यते जगत्। श्री कृष्ण कहते हैं, मेरी दो प्रकृतियां हैं। एक तो मेरी निम्न भौतिक प्रकृति जो इन आठ रूपों में बटी हुई है, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, मन, बुद्धि तथा अहंकार। दोस्तों, इनसे सारी दुनिया और हम बने हैं। आगे श्री कृष्ण कहते हैं, और हे महाबाहु अर्जुन, दूसरी है मेरी उच्च सूक्ष्म ईश्वरीय प्रकृति जो है जीव रूप आत्मा, जिससे यह सारा संसार धारण किया जाता है। दोस्तों, वो आत्मा जो हम सब में मौजूद है। एतद् योनीनि भूतानि सर्वाणीत्युपधारय अहं कृत्स्नस्य जगतः प्रभवः प्रलयस्तथा। श्री कृष्ण अर्जुन को कहते हैं कि तुम इस बात को अच्छी तरह समझ लो कि सभी प्राणियों का जन्म मेरी इन दोनों प्रकृतियों के मेल से, इन दोनों के जुड़ने से ही होता है। मैं ही इस सारे संसार का मूल हूँ और मैं ही इसका विनाश भी हूँ। दोस्तों, ये जमीन, आसमान, हवा, पानी और आत्मा जो हम सब में है, ये सब कुछ श्री कृष्ण ही है। ये दुनिया श्री कृष्ण से ही शुरू हुई है और उन्हीं में खत्म हो जाएगी। मत्तः परतरं नान्यत् किंचित् अस्ति धनंजय मयि सर्वमिदं प्रोतं सूत्रे मणिगणा इव। श्री कृष्ण कहते हैं, हे धनंजय, ऐसी कोई भी वस्तु नहीं है जो मुझसे ऊपर हो, ऐसा कोई भी सत्य नहीं है जो मुझसे बड़ा हो। मैं ही वह सूत्र हूँ जिसमें ये सारा संसार पिरोया रहता है। जैसे माला के मोती धागे में पिरोए रहते हैं, वैसे ही यह सारा संसार मुझ में पिरोया हुआ है। मतलब दोस्तों, भगवान ही परम सत्य है। रसोऽहमप्सु कौन्तेय प्रभास्मि शशि सूर्ययोः प्रणवः सर्ववेदेषु शब्दः खे पौरुषं नृषु। श्री कृष्ण कहते हैं, हे कुंती पुत्र, मैं जलों में स्वाद रूप हूँ, चंद्रमा और सूर्य में मैं प्रकाश हूँ, सभी वेदों में मैं ओंकार हूँ, आकाश में मैं शब्द हूँ और पुरुषों में मैं पौरुष हूँ। मतलब दोस्तों, भगवान सर्वव्यापी हैं। पुण्यो गन्धः पृथिव्यां च तेजश्चास्मि विभावसो जीवनं सर्वभूतेषु।
तपश्चास्मि तपस्विषु। यहाँ श्री कृष्ण कहते हैं, पृथ्वी में मैं पवित्र गंध हूँ, अग्नि में मैं तेज हूँ, सभी प्राणियों का मैं जीवन हूँ और तपस्वियों का मैं तप हूँ। मतलब दोस्तों, जिस भी वस्तु में जो पवित्र है, जो भी किसी वस्तु की विशेषता है, वो कृष्ण ही है। बीजं मां सर्वभूतानां विद्धि पार्थ सनातनं बुद्धिर्बुद्धिमतामस्मि तेजस्तेजस्विनामहम्। श्री कृष्ण कहते हैं, हे पृथा पुत्र, यह जान लो कि सभी अस्तित्व में आई वस्तुओं का, सारे चर अचर जगत का मैं सनातन बीज हूँ। दोस्तों, कई प्रकार के चर तथा अचर जीव हैं। पशु, पक्षी, मनुष्य तथा अन्य सजीव प्राणी चर हैं, पेड़ पौधे अचर हैं, वे चल नहीं सकते, केवल खड़े रहते हैं। प्रत्येक जीव चौरासी लाख योनियों के अंतर्गत है, जिनमें से कुछ चर हैं और कुछ अचर, किंतु इन सबके जीवन के बीज स्वरूप श्री कृष्ण हैं। मतलब उन सब जीवों की उत्पत्ति का कारण श्री कृष्ण ही हैं। दोस्तों, मनुष्य बुद्धि के बिना कुछ नहीं कर सकता। श्री कृष्ण कहते हैं, बुद्धिमानों की मैं बुद्धि हूँ और सारे तेजस्वियों का मैं तेज हूँ। बलं बलवतां चाहं कामराग विवर्जितं धर्माविरुद्धो भूतेषु कामोऽस्मि भरतर्षभः। श्री कृष्ण कहते हैं, मैं बलवानों का कामनाओं तथा इच्छा से रहित बल हूँ। मतलब दोस्तों, बलवान पुरुषों द्वारा अपनी शक्ति का उपयोग दुर्बलों की रक्षा के लिए होना चाहिए, व्यक्तिगत आक्रमण के लिए नहीं। ऐसा बल जिसका प्रयोग अपनी इच्छा पूर्ति के लिए ना हो, वह बल श्री कृष्ण ही हैं। आगे श्री कृष्ण कहते हैं, हे भरत श्रेष्ठ, मैं वह काम हूँ जो धर्म के विरुद्ध नहीं है। मतलब सभी प्राणियों में धर्म के अनुकूल रहने वाली लालसा भी भगवान ही है। ये चैव सात्विका भावा राजसास्तामसाश्च ये मत एवेति तान् विद्धि न त्वहं तेषु ते मयि। श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि तुम यह जान लो कि मेरी शक्ति द्वारा सारे गुण प्रकट होते हैं, चाहे वो सतोगुण हो, रजोगुण हो या तमोगुण। एक प्रकार से मैं सब कुछ हूँ, किंतु मैं स्वतंत्र हूँ। मैं प्रकृति के गुणों के अधीन नहीं हूँ, अपितु वे मेरे अधीन है। मतलब दोस्तों, ये सारे गुण भगवान से उत्पन्न हुए हैं, किंतु ये उन्हें प्रभावित नहीं करते। त्रिभिर्गुणमयैर्भावैर् एभिः जगत् मोहितं नाभिजानाति मामेभ्यः परमव्ययम्। श्री कृष्ण कहते हैं, सारा संसार प्रकृति के तीन गुणों सतो, रजो तथा तमो से मोहित है। तीनों गुणों के द्वारा मोहग्रस्त यह सारा संसार मुझ गुणों से भी परे अविनाशी को पहचान नहीं पाता, क्योंकि मैं तो इन सबसे कहीं ऊपर हूँ और अनश्वर हूँ। दोस्तों, प्रकृति के इन गुणों की वजह से हम में लगाव और कामना होती है और यदि हम प्रकृति के गुणों में बंध जाते हैं तो हम उस भगवान को भूल जाते हैं जो इन गुणों के मूल में है। दोस्तों, जब तक हम इन गुणों से दूर नहीं होते तब तक हम भगवान के करीब नहीं जा सकते, उन्हें नहीं पा सकते। दैवी हेषा गुणमयी मम माया दुरत्यया मामेव ये प्रपद्यन्ते मायामेतां तरन्ति ते। श्री कृष्ण कहते हैं, प्रकृति के तीन गुणों वाली इस मेरी दैवी शक्ति को पार कर पाना कठिन है, लेकिन जो मेरी शरण में आते हैं वे सरलता से इसे पार कर जाते हैं। दोस्तों, इन तीनों गुणों में ही सारी दुनिया फंस के रह जाती है, क्योंकि ये तीनों मिलके ही माया बनाते हैं और इस माया के चक्कर से वो ही बच सकता है जो भगवान को जान लेता है। न माम दुष्कृतिनो मूढ़ा प्रपद्यन्ते नराधमा मायया परितज्ञाना आसुरं भावमाश्रिताः। दोस्तों, यहाँ पर श्री कृष्ण चार प्रकार के ऐसे भाग्यहीन व्यक्तियों के बारे में बता रहे हैं जो श्री कृष्ण की शरण में कभी नहीं आते। श्री कृष्ण कहते हैं, जो मूढ़ अर्थात निपट मूर्ख हैं, जो अपने किए काम का लाभ स्वयं उठाना चाहते हैं, वे भगवान को उसे अर्पित करना नहीं चाहते। दूसरे प्रकार के दुष्कृति नराधम, नर का अर्थ मनुष्य और अधम का अर्थ जो सबसे नीच हो, मतलब सबसे नीच मनुष्य, बुरे कर्म करने वाला। तीसरे प्रकार के हैं जिनका ज्ञान माया द्वारा हरा जा चुका है। और चौथे हैं असुरों की नास्तिक प्रकृति को धारण करने वाले, जिनके जीवन का एकमात्र उद्देश्य भगवान को नकारना है। तो दोस्तों, ऐसे व्यक्ति भगवान के चरण कमलों के कभी शरणागत नहीं हो सकते। चतुर्विधा भजन्ते मां जनाः सुकृतिनोऽर्जुन आर्तो जिज्ञासुरर्थार्थी ज्ञानी च भरतर्षभ। यहाँ पर श्री कृष्ण कहते हैं, हे भरत श्रेष्ठ, वे धर्मात्मा व्यक्ति जो मुझ में आस्था रखते हैं, जो मेरी उपासना और पूजा करते हैं, वे चार प्रकार के होते हैं। एक जो मुसीबत में है, जिन पर कोई विपदा आन पड़ी है। दूसरे जिज्ञासु जो मेरे विषय में जानना चाहते हैं। तीसरे धन दौलत संतान आदि पाने के इच्छुक जो मेरे से कुछ मांगना चाहते हैं। और चौथे हैं ज्ञानी जिन्होंने सत्य को जान लिया है। तेषां ज्ञानि नित्ययुक्त एक भक्तिर्विशिष्यते प्रियो हि ज्ञानिनोत्यर्थम् अहं स च मम प्रियः। श्री कृष्ण कहते हैं, इन चारों वर्गों में से जो भक्त ज्ञानी है और साथ ही भक्ति में लगा रहता है वह सबसे अच्छा है, क्योंकि वह सत्य को जानता है, वह ब्रह्म के साथ जुड़ा रहता है और उसकी भक्ति भी पक्की होती है। ज्ञान की खोज करते रहने से मनुष्य को अनुभूति होती है कि उसकी आत्मा उसके भौतिक शरीर से भिन्न है। आगे श्री कृष्ण कहते हैं कि ज्ञानी को तो मैं बहुत प्रिय हूँ और ज्ञानी मुझे अत्यंत प्रिय है। उदाराः सर्व एवैते ज्ञानी त्वात्वं मे मतम् आस्थितः स हि युक्तात्मा मामेवान उत्तमां गतिम्। श्री कृष्ण कहते हैं, वैसे तो मेरे में आस्था रखने वाले और मेरी पूजा उपासना करने वाले मेरे चारों प्रकार के भक्त बहुत अच्छे हैं, लेकिन ज्ञानी को तो मैं समझता हूँ कि वह मैं ही हूँ, उसे तो मैं अपना ही अंश मानता हूँ, क्योंकि पूरी तरह अपने आप को योग में लगाकर वह केवल मुझ में स्थित हो जाता है, मेरे साथ एक हो जाता है। वह उस अवस्था को पा लेता है जो मानव जीवन का सबसे ऊंचा लक्ष्य है। बहूनां जन्मनामन्ते ज्ञानवान् मां प्रपद्यते वासुदेवः सर्वमिति स महात्मा सुदुर्लभः। दोस्तों, भगवान को जानने में, उसे समझने में कई जन्म लग जाते हैं। श्री कृष्ण कहते हैं, बहुत से जन्मों के बाद वह ज्ञानी जो यह समझ लेता है कि कि जो कुछ है वह वासुदेव ही है, जो कुछ है वह ईश्वर ही है, तब ये जानकर वह मुझे प्राप्त कर लेता है। ऐसा महात्मा बहुत दुर्लभ है। कामैस्तैस्तैर् यैस्तैर्हृतज्ञाना प्रपद्यन्ते नय देवताः तं तं नियममास्थाय प्रकृत्या नियतः स्वया। श्री कृष्ण कहते हैं, लेकिन जिन लोगों के मन उनकी लालसा में फंसे हुए हैं, उन्हीं लालसाओं की पूर्ति के लिए वे देवताओं की शरण में जाते हैं और अपने अपने स्वभाव के अनुसार पूजा के विशेष विधि विधानों का पालन करते हैं। दोस्तों, हर जन्म में हम अपने पाप पुण्य का जो लेखा जोखा बना के जाते हैं, उसी से हमारा स्वभाव बनता है और इसी स्वभाव की वजह से हम अपना देवता चुनकर उनकी पूजा करते हैं। यो यो यां यां तनुं भक्तः श्रद्धार्चितुमिच्छति तस्य तस्य आचलां श्रद्धां तामेव विद्धाम्यहम्। श्री कृष्ण कहते हैं, मैं प्रत्येक जीव के हृदय में परमात्मा स्वरूप स्थित हूँ। जैसे ही कोई किसी देवता की पूजा करने की इच्छा करता है, मैं उसकी श्रद्धा को उस देवता में स्थिर करता हूँ, जिससे वह उसी विशेष देवता की भक्ति कर सके। दोस्तों, श्री कृष्ण यहाँ ऐसे भक्तों के बारे में बता रहे हैं जो दूसरे देवताओं की पूजा करते हैं। समस्त जीवों के परम पिता के रूप में वे उनकी स्वतंत्रता में हस्तक्षेप नहीं करते, बल्कि वे उन्हें सुविधाएं प्रदान करते हैं जिससे वे अपनी भौतिक इच्छाएं पूरी कर सकें। सतया श्रद्धया युक्तस्तस्याराधनमीहते लभते च ततः कामान् मय्यविहितान् हितान्। श्री कृष्ण कहते हैं, उस श्रद्धा से भरा होकर वह उसी देवता की आराधना करता है और उसी से ही वह अपने मन चाहे फल को पाता है, जबकि वास्तव में वह फल तो मैं ही देता हूँ। मतलब दोस्तों, देवता परमेश्वर की अनुमति के बिना अपने भक्तों को वर नहीं दे सकते। देवताओं की पूजा तथा वांछित फल की प्राप्ति देवताओं के कारण नहीं, बल्कि उनके माध्यम से भगवान के कारण होती है। अन्तवत्तु फलं तेषां तदा भवत्यल्पमेधसां देवान् देव यजो यान्ति मद्भक्ता यान्ति मामपि। श्री कृष्ण कहते हैं, अल्प बुद्धि वाले व्यक्ति देवताओं की पूजा करते हैं और उन्हें प्राप्त होने वाले फल सीमित तथा क्षणिक होते हैं, नाशवान होते हैं। आगे वे कहते हैं, देवताओं की पूजा करने वाले देवलोक को जाते हैं, पर मेरी उपासना करने वाले मेरे भक्त आखिरकार मुझे ही प्राप्त करते हैं, वे मेरे पास ही पहुंचते हैं। अव्यक्तं प्रवृत्तिमापन्नं मन्यन्ते माम बुद्धयः परमभावमजानन्तो ममाव्ययमन उत्तमम्। श्री कृष्ण कहते हैं, बुद्धिहीन मनुष्य मुझको ठीक से ना जानने के कारण सोचते हैं कि पहले मैं निराकार था और अब मैंने इस स्वरूप को धारण किया है। वे अपने अल्प ज्ञान के कारण मेरी अविनाशी तथा सर्वोच्च प्रकृति को नहीं जानते हैं। दोस्तों, श्री कृष्ण का असली स्वरूप इस जगत के कण कण में मौजूद है। हर जीव में उनका अंश है। निष्काम कर्म और मन में श्री कृष्ण को धारण करके ही उनको समझा जा सकता है। नाहं प्रकाशः सर्वस्य योगमाया समावृतः मूढोऽयं नाभिजानाति लोको मां जमव्ययम्। श्री कृष्ण कहते हैं कि मैं अपनी ही योग माया द्वारा छुपा हुआ होने के कारण मैं सबके सामने प्रकट नहीं होता, पर अज्ञानी जन समुदाय ये जान नहीं पाते कि मैं अजन्मा तथा अविनाशी हूँ। मतलब दोस्तों, जो अज्ञानी है वो श्री कृष्ण को जन्म लेने और मरने वाला समझता है। वो भगवान के मनुष्य शरीर पर विश्वास करता है। ऐसा व्यक्ति भगवान को नहीं जानता। भगवान तो हम सबके अंदर मौजूद हैं। वो अपनी योग माया से अपने सच्चिदानंद रूप में प्रकट होते हैं। वेदाहं समतीतानि वर्तमानानि चार्जुन भविष्याणि च भूतानि माम तु वेद न कश्चन। श्री कृष्ण कहते हैं, हे अर्जुन, श्री भगवान होने के नाते मैं जो कुछ भूतकाल में घटित हो चुका है, जो कुछ वर्तमान में घटित हो रहा है और जो आगे होने वाला है, वह सब कुछ जानता हूँ। मैं समस्त जीवों को भी जानता हूँ, किंतु मुझे कोई नहीं जानता। दोस्तों, भगवान तो हमेशा थे, हमेशा हैं और हमेशा रहेंगे। इच्छा द्वेष समा उत्थेन द्वन्द्व मोहेन भारत सर्वभूतानि सम्मोहं सर्गे यान्ति परन्तप। श्री कृष्ण कहते हैं, हे भरतवंशी, हे शत्रु विजेता, सभी जीव इच्छा तथा घृणा से उत्पन्न मान अपमान, दुख सुख, स्त्री पुरुष, अच्छा बुरा आदि जैसे द्वंद्वों के वश में होने के कारण भ्रम तथा अज्ञानता में फंसे हुए हैं और वो भगवान को नहीं समझ सकते। दोस्तों, जब हम अपने अंदर से इच्छा और घृणा को खत्म करेंगे तभी हम भगवान के स्वरूप को पहचान पाएंगे।
येषां त्वन्तगतं पापं जनानां पुण्यकर्मणां ते द्वन्द्वमोहनिर्मुक्ता।
भजन्ते मां दृढव्रताः।
श्री कृष्ण कहते हैं, लेकिन जिन लोगों के पूर्व जन्मों और इस जन्म के पुण्यों से सारे पाप नष्ट हो गए हैं, वे दुख सुख लाभ हानि जैसे मोह के द्वंद्वों से मुक्त होकर वे संकल्प पूर्वक मेरी उपासना करते हैं, मेरी सेवा में तत्पर होते हैं। दोस्तों, ऐसा करने का सीधा सा रास्ता है निष्काम भाव से कर्म करना। इससे पाप कटेंगे और फिर मन से इच्छा और द्वेष जैसे भाव खत्म होने लगते हैं और फिर हम अपने आप को भगवान के करीब महसूस करने लगते हैं। पर जो मोह से ग्रस्त हैं वो भगवान को नहीं जान सकते।
जरा मरण मोक्षाय माम आश्रित्य यतन्ति ये ते ब्रह्म तद्विदुः कृत्स्नम् अध्यात्मं कर्म चाखिलम्।
श्री कृष्ण कहते हैं, जो मेरी शरण में आकर जन्म और मरण से मुक्ति पाने के लिए प्रयास करते हैं वे वास्तव में ब्रह्म हैं, क्योंकि वे दिव्य कर्मों के विषय में पूरी तरह जानते हैं। मतलब दोस्तों, जो अपने आप को भगवान को समर्पित करके निष्काम भाव से कर्म करते हैं वे ही ब्रह्म कहलाने के अधिकारी होते हैं, क्योंकि वे सचमुच ही कृष्ण धाम पहुंचने के लिए प्रयत्नशील होते हैं।
साधिभूताधिदैवं मां साधियज्ञं च ये विदुः प्रयाणकालेऽपि च मां ते विदुर्युक्तचेतसः।
श्री कृष्ण कहते हैं, वे लोग जो मुझे इस रूप में जानते हैं कि मैं ही वह एक हूँ जो इस भौतिक जगत का, सभी देवताओं का और सभी यज्ञों का नियामक और नियंत्रक हूँ, वे लोग योग के अपने चित्त को लीन करके मृत्यु के कठिन समय भी मेरा ज्ञान बनाए रखते हैं। मतलब दोस्तों, मृत्यु के समय भी ऐसा व्यक्ति भगवान को कभी भुला नहीं पाता और फिर वो भगवान को ही प्राप्त हो जाता है, भगवत धाम ही जाता है। दोस्तों, ये था श्रीमद्भगवद्‌गीता का सातवां अध्याय। अगली वीडियो में जानते हैं आठवें अध्याय के बारे में। जय श्री राधे कृष्णा।